हेलो प्यारे बच्चों, welcome back on my YouTube channel. और आज के वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं फसल चक्र। जी हाँ, फसल चक्र क्या होता है ये हम आज इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं इस वीडियो के अंदर हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखेंगे सबसे पहले फसल चक्र क्या है, यानी उसकी परिभाषा को समझेंगे। उसके बाद बात करेंगे फसल चक्र के लाभ, यानी क्या-क्या फ़ायदे होते हैं फसल चक्र के। और लास्ट में पढ़ेंगे फसल चक्र के सिद्धांत कि क्या-क्या सिद्धांत हैं फसल चक्र के। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हमारा जो प्रश्न आता है वो आता है कि फसल चक्र क्या है। ठीक है, क्या होता है ये फसल चक्र। तो देखो, मैं आपको ये फसल चक्र के बारे में थोड़ा समझाना चाहता हूँ। सबसे पहले फसल चक्र क्या होता है, अगर हम कोई फसल करते हैं, ठीक है, मान के चलिए हमने एक साल क्या किया, गेहूं की फसल की, ठीक है, उसके बाद फिर से हमने गेहूं की, अगले साल भी हमने क्या कर दी, गेहूं की फसल कर दी, और फिर से हमने क्या है, गेहूं की फसल कर दी, यानी हमने एक ही प्रकार की फसल को लगातार तीन चार सालों तक किया। ठीक है, तो इससे क्या होता है, जो भूमि की जो उर्वरा शक्ति होती है, जो उपजाऊपन होता है, वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ठीक है, इसीलिए जरूरत पड़ती है किसकी, फसल चक्र की। चलिए, तो फसल चक्र की जो डेफिनेशन है वो क्या है कि किसी निश्चित क्षेत्र में, क्या लिखा है देखो, किसी निश्चित क्षेत्र पर निश्चित अवधि के लिए भूमि की उर्वरा शक्ति को बनाए रखने के लिए फसलों को बदल बदल कर उगाना, फसलों को बदल बदल के उगाना ही क्या कहलाता है, फसल चक्र कहलाता है। तो सिंपल सी भाषा में ये है कि हमको अगर भूमि की उपजाऊपन को क्या है, बनाए रखना है, क्या होता है कि अगर देखो मान के चलो अगर हमने पहले साल फसल करी, ठीक है, मान के चलो अभी दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बाईस है, ठीक है, दो हज़ार तेईस है, दो हज़ार तेईस में हमने गेहूं की फसल कर दी, ठीक है, और दो हज़ार चौबीस में भी हम क्या कर रहे हैं, गेहूं की फसल कर रहे हैं, दो हज़ार पच्चीस में भी हम क्या कर रहे हैं, गेहूं की फसल कर रहे हैं, यानी हर साल क्या कर रहे हैं, गेहूं की फसल। तो क्या होता है, जब हम एक ही प्रकार की खेती करते हैं तो उसमें पोषक तत्व भी हम क्या है, एक ही प्रकार के देते हैं, तो उससे क्या होता है, जो भूमि की जो उपजाऊपन होता है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ठीक है, तो इसी को कम करने के लिए जरूरत पड़ती है किसकी, फसल चक्र की। तो फसल चक्र की डेफिनेशन समझ में आ गया आपको कि हमको क्या करना है, फसलों को बार बार क्या करना है, बदल बदल के क्या करना है, बोना है, जिससे क्या होगा, उसकी भूमि की जो उर्वरा शक्ति होगी, जो उपजाऊपन होगा, ठीक है, वो क्या रहेगा, लगातार बरकरार रहेगा और भूमि के उपजाऊपन में कोई भी कमी नहीं आएगी। तो इसी को बोला जाता है फसल चक्र। समझ में आ गई बात आपको। अब फसल चक्र से क्या फायदा होता है, देखो हर बार अलग अलग फसल उगाने से भूमि की उर्वरा शक्ति क्या होती है, बनी रहती है, ठीक है, उपजाऊपन बना रहता है। ये है फसल चक्र। समझ में आ गई बात आपको। अब बात करते हैं हम लोग फसल चक्र के क्या क्या फायदे होते हैं। तो सबसे पहला फायदा क्या है, देखो फसल चक्र से भूमि की अम्लीयता कम होती है, यानी कि भूमि जो आपने देखा होगा, अगर भूमि में अम्लीयता बढ़ जाती है तो भूमि क्या हो जाती है, कम उपजाऊ हो जाती है। ठीक है, तो अम्लीयता क्या रहती है, कम रहती है, यानी जो भूमि की जो गुणवत्ता होती है वही रहती है। ठीक है, दूसरा क्या होता है, फसलों को बीमारियों से बचाता है, ठीक है, कि फसलों की जो बीमारियाँ लग जाती है, एक ही प्रकार की फसल करते हैं तो क्या होता है, जो कुछ कीटाणु होते हैं वो मर नहीं पाते हैं, ठीक है, तो उससे क्या होता है, जीवाणु ऐसे कीटाणु ज़्यादा हो जाते हैं जो फसल को क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। तो ये है दूसरा पॉइंट समझ में आ गया, फसलों को बीमारी से क्या करता है, ये बचाव करता है, और कीटाणु इससे क्या हो जाते हैं, नियंत्रित हो जाते हैं, अलग अलग तरीके के करेंगे तो, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या है, खरपतरा खरपतवार से क्या हो जाती है, रोकथाम हो जाती है। अगर हम बदल बदल के फसल करेंगे तो हमारे खेत में क्या नहीं होगा, ज़्यादा खरपतवार बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि हम क्या है, जब दो प्रकार की फसलें करेंगे तो सिंपल सी बात है उसमें दो प्रकार के क्या करेंगे, रसायन, और दोनों फस जो दो, दोनों प्रकार की जो फसलें होंगी, जैसे अगर हम गेहूं कर रहे हैं, ठीक है, मान के चलो क्या कर रहे हैं, गेहूं कर रहे हैं, ठीक है, और धान कर रहे हैं, तो सिंपल सी बात है दोनों के लिए तापमान की भी जरूरत अलग अलग होगी, धान के लिए अलग अलग पोषक तत्वों की जरूरत होगी और गेहूं के लिए अलग पोषक तत्वों की जरूरत होगी। तो उससे क्या हो जाएगा, जो फालतू का जो खरपतवार हो रहा है वो आपके खेत के अंदर नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद आता है फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट क्या है यहाँ पे, फसल चक्र से मिट्टी की उर्वरा शक्ति बनी रहती है, ये तो आपको बिल्कुल समझ में आया होगा, ठीक है ना। तो ये है फसल चक्र के लाभ। अब बात करते हैं हम लोग फसल चक्र के सिद्धांत। फसल चक्र के क्या क्या सिद्धांत है, यानी हमको फसल चक्र किस तरीके से अपनाना चाहिए, उसका तरीका क्या है। तो सबसे पहला क्या है, ये देखिए, सबसे पहला यह है कि अधिक खाद चाहने वाली फसल के बाद आपको क्या है, कम खाद वाली फसल को करना चाहिए। यानी कि क्या करेंगे, पहले हम कौन सी फसल को ज़्यादा उगाएंगे, पहले आपको कौन सी फसल की खेती करनी है जिसमें खाद ज़्यादा लगता हो, खाद ज़्यादा लगे, ठीक है, उसको करना है। और उसको करने से क्या फ़ायदा होता है, देखो ज़्यादा जब हम खाद इसमें देंगे, इसमें तो ज़्यादा खाद चाहिए, तो जब हम इसको खाद दे देंगे तो ये तो हो ही जाएगी। दूसरे में क्या है, कम खाद की जरूरत है, लेकिन हम ऑलरेडी इसमें ही पहले से क्या है ज़्यादा खाद वाली कर चुके हैं, तो इसमें जो कम खाद भी आपको नहीं देना पड़ेगा, बिना खाद के ये फसल हो जाएगी, यानी खाद का पैसा क्या हो जाएगा, बच जाएगा कि नहीं, ठीक है। तो ये है, हमेशा क्या है, पहले ज़्यादा खाद वाली फसल को करना है, उसके बाद कम खाद वाली फसल को करना है, ठीक है। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट क्या है हमारा, अधिक पानी की आवश्यकता वाली फसल के बाद आपको कम पानी की फसल को उगाना है। पहले आपको क्या करना है, अधिक पानी वाली, जैसे जैसे धान की फसल में ज़्यादा पानी लगता है, धान की फसल में क्या है, ज़्यादा पानी लगता है, ठीक है, और गेहूं की फसल में क्या है, कम पानी लगता है। तो आपको कौन सी फसल पहले करनी है, पहले धान की फसल करनी है, उसके बाद ही आपको किसकी फसल करनी है, गेहूं की फसल करनी है। उससे क्या हो जाएगा, देखो धान की फसल में ज़्यादा पानी चाहिए होता है, ठीक है, तो मिट्टी के अंदर इतना पानी आ जाएगा कि एक बार को इसको और भी कम पानी मिले, ठीक है, सिंचाई की कम जरूरत पड़ेगी, तो ये भी आपका और कम से कम सिंचाई में ये वाली खेती हो जाएगी। तो इससे भी क्या होगा, खर्चा बचेगा। समझ में आ गई, फसल चक्र के फायदे हैं एक तरीके से। तीसरा पॉइंट क्या है, उथली जड़ वाली फसल के बाद आपको गहरी जड़ वाली फसल करनी है। पहले क्या करना है आपको, जिसमें कम गहरी जड़ हो, ठीक है, उन फसलों को करना है। जैसे आप, ठीक है, जैसे आप कोई भी चारे वगैरह की खेती कर सकते हो, उसमें क्या जड़ ज़्यादा नहीं रहती। और फिर आपको क्या करना है, गहरी जड़ वाली फसल करनी है, जैसे गन्ना वगैरह इनकी खेती करनी है, ठीक है, ये है। और लास्ट पॉइंट है आपका यहाँ पे, अधिक मात्रा में पोषक तत्वों को नाश करने वाली फसल के बाद खेत को कुछ समय के लिए क्या करना है, फसल ही नहीं करनी उस पर, यानी कि कुछ समय तक आपको जो ऐसे कई फसलें ऐसी होती है जो पोषक तत्वों को ज़्यादा खींचती है, ठीक है, मिट्टी के पोषक तत्वों को क्या करती है, ज़्यादा खींचती है। अब ज़्यादा खींचेगी तो उसमें पोषक तत्वों की कमी आ जाएगी। अगर आप फिर से उसमें क्या करते हो, उत्पादन करते हो, तो फिर कोई फायदा होने वाला नहीं है, ठीक है। तो क्या करना है, कुछ समय के लिए रुक जाना है, जमीन को क्या है वैसा का वैसा ही छोड़ देना है, उसमें कोई भी खेती नहीं करनी है और बाद में उसकी खेती करनी है, तो आपका जो उत्पादन होगा बिल्कुल सही होगा। तो ये था फसल चक्र, एक छोटा सा वीडियो। आई होप आप लोग को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।